सो एक्सपेरिमेंट वीडियोस में ये है हमारी एक और एक्सपेरिमेंट वीडियो। आज की इस वीडियो में हम प्रिंट करेंगे इस पे। ये क्या है? ये एक हार्डबोर्ड का पीस है जो कि इस तरफ से पॉलिश्ड है और इस तरफ से पॉलिश नहीं है। और यहाँ पे देखिए मैंने इसका एक कितना सा पीस लिया है और इस पीस को हम जो है आज हीट प्रेस मशीन के थ्रू DTF print करेंगे। यहाँ पे मैं ऑलरेडी एक प्रिंट आउट ले चुका हूँ और ये देखिए DTF print है, इसके पीछे हमने पाउडर कोट भी कर लिया है और पाउडर कोट करने के बाद हमने इसको जो है अपना हीट प्रेस मशीन के थ्रू हीट भी लगा ली थी, यानी जो ये अपनी हीट गन होती है और हीट गन से हमने इसको हीट लगा के इसको पाउडर को मेल्ट कर लिया था। पाउडर को मेल्ट करने के बाद ये ठंडा भी हो चुका है और अब ये रेडी फॉर पेस्ट है। सो अब मैं सोच रहा हूँ कि मैं इसकी इस वाली साइड पे लगाऊं या इस वाली साइड पे लगाऊं। देखिए ये साइड है पॉलिश, जैसा कि हम जानते हैं कि पॉलिश्ड साइड पे DTF जो है वो इतना ज़्यादा चलता नहीं है, यानी कि प्रिंट तो वो हो जाएगा, यानी कि वो उसके बाद उतर जाएगा। सो that uh, मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं जो है इसकी इस वाली साइड पे DTF print करूँ। इस वाली साइड पे ये है कि ये साइड थोड़ी रफ है, थोड़ी ग्रिपी है। सो, इस पे जो है DTF जब हम करेंगे सो करने के बाद ये उतरेगा नहीं, और अगर उतर भी जाता है तो भी कोई मसला नहीं, क्योंकि हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो एक्सपेरिमेंट में तो कुछ भी हो सकता है, काम ठीक भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता, और दोनों चीज़ें जो हैं हमारे सामने आ जाएंगी। और इस पर मैं अब प्रिंट करने जा रहा हूँ। मशीन को जो है मैं हीट पे लगा रहा हूँ और मैं इसको 300 फ़ॉरेनहाइट पे फॉर I think 30 second करूँगा। हाँ इतना ठीक है। 300 फ़ॉरेनहाइट पे फर्स्ट टेम्परेचर 300, सेकंड टेम्परेचर और फॉर थर्टी सेकेंड्स। और थर्टी सेकेंड्स में मैंने ये भी देखना है कि ये जो मेरी प्लाई का पीस है, यानी कि ये जो मेरा हार्डबोर्ड का पीस है, क्या ये इसको बर्दाश्त कर सकता है या नहीं। ये ना हो कि ये थ्री हंड्रेड फ़ॉरेनहाइट पे यही बेंड हो जाए या कुछ भी हो सकता है। सो आइए देखते हैं क्या होता है, कुछ सीखेंगे हम नया। सो, अब जो है मैं टेम्परेचर सेट करने जा रहा हूँ। यहाँ देखिए फर्स्ट टेम्परेचर मैं करूँगा थ्री हंड्रेड फ़ॉरेनहाइट और सेकंड भी थ्री हंड्रेड, ये ऑलरेडी थ्री हंड्रेड थ्री हंड्रेड है। और यहाँ पे मैं थर्टी फाइव को कर दूंगा थर्टी सेकेंड्स। ये मैंने थर्टी सेकेंड कर दिया और यहाँ पे मैं वेट करता हूँ जब तक ये हीट होती है, तब तक हम हीट टेप के साथ इस अपना जो हमारा वुड का पीस है इस पे हम DTF print जो है वो लगा लेते हैं। यहाँ पे ये देखिए ये दो पीस मैंने हीट टेप के ले लिए हैं, हीट रेजिस्टिंग टेप के। ये मेरा DTF print है ये मेरी प्रेस है, यहाँ पे मैंने इसको रख दिया है ऑलमोस्ट सेंटर में, और सेंटर रखना ज़रूरी नहीं है लेकिन मैं रख रहा हूँ फ़िलहाल। और यहाँ पे मैं लगा देता हूँ जी ये हीट टेप का पीस, और यहाँ पे मैं दूसरा हीट टेप का पीस लगा देता हूँ। ये देखिए ये उतर भी रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, हम इसको दोबारा लगा लेते हैं। ये देखिए, ये इसलिए लगाया है ताकि यही लेना इजीली जो है आ, ये हीट प्रेस मशीन के नीचे रखा जाए। ये मैंने लगा दिया है और मशीन जो है वो 250 पे पहुंच गई ऑलमोस्ट। जैसे ही 300 पे पहुंचती है उसके बाद मैं आपको 30 सेकंड के लिए प्रेस लगा के दिखाता हूँ, और ये शीट ख़राब हो जाएगी, सही होगी, I don't know, देखते हैं। सो रेडी रहिएगा। जैसा कि आपको मैं बात बताऊं कि ये देखिए, ये पिछले वाली वीडियो में मैंने प्रिंट किया था गिलास पे, ये बड़ा ज़बरदस्त प्रिंट हुआ है और ये आप देख सकते हैं। अगर आप इसकी कंप्लीट वीडियो देखना चाहें तो हमारे चैनल पे आप जाके जो है वो देख सकते हैं, वहाँ पे आपको इसकी कंप्लीट वीडियो मिल जाएगी। और थ्री हंड्रेड फ़ारेनहाइट पे अब मैं इसको लगाने जा रहा हूँ, और ये देखिए मशीन ने बीप कर दिया और यहाँ पे मैं इसको रख दिया और यहाँ पे मैं ये इसका प्रेशर लगा दिया। मीडियम प्रेशर रखा है मैंने, बहुत ज़्यादा नहीं रखा। और थर्टी सेकंड्स जो है वो मेरे स्टार्ट हो चुके हैं। जैसे ही थर्टी सेकंड्स कंप्लीट होते हैं मैं इसको निकालता हूँ, उसके बाद ठंडा होने का वेट करूँगा, फिर मैं आपको दिखाऊँगा कि हमने क्या तीर मारा है। अभी मैं इसके नीचे से इसको ऊपर से हटाऊँगा और नीचे से देखूँगा कि मेरे साथ क्या हुआ है। सो, अभी तक तो मुझे कुछ नहीं पता कि यहाँ पे क्या हुआ है, लेकिन ये बहुत गर्म है और आप जो है इसको ऐसे ना पकड़िएगा। वैसे मेरा हाथ जला नहीं है लेकिन ये काफ़ी गर्म है। सो, थोड़ा सा ठंडा होएगा, उसके बाद हम देखेंगे क्या होता है। सो, जैसा कि हमने इस पर हीट भी लगा लिया, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस पे जो है मैंने फाइव सेकेंड्स उसके बाद फिर हीट लगाई थी, यानी कि थ्री हंड्रेड फ़ारेनहाइट पे हमने थर्टी सेकेंड लगाए थे, उसके बाद फाइव सेकेंड्स मज़ीद लगाए थे, यानी कि टोटल हो गए हमारे थर्टी फाइव सेकेंड्स। सो अब जो है ये थोड़ा सा अभी गर्म है और ये जैसे ही ठंडा होता है उसके बाद मैं आपको जो है इसको उतार के दिखाता हूँ। सो ये व्यूअर्स, आप रेडी हैं? मैं भी रेडी हूँ, मैं भी काफ़ी एक्साइटेड हूँ इसको देखने के लिए। सो एक्साइटमेंट लेवल बढ़ता जा रहा है और इसको उतारने के लिए। और यहाँ पे आप देखिए, देखिए व्यूअर्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरी प्लाई के ऊपर लग चुका है DTF print और यहाँ पे रिजल्ट भी अच्छा आया है और आई थिंक ये उतरेगा भी नहीं क्योंकि ये रफ सरफेस है। और जैसा कि हमने अपने एक्सपेरिमेंट में देखा था कि जो हमने मग ग्लास वाला एक्सपेरिमेंट किया था, उसमें हमने देखा था कि गिलास के ऊपर जो है वो बड़े ही अच्छे तरीके से लग गया था और उसके बाद वो इस तरह करने से उतरा भी नहीं था। सो, इसको भी हम इस तरह करके देखते हैं। यहाँ पे ये देखिए, ये नहीं उतर रहा, बिल्कुल भी नहीं उतर रहा। यहाँ पे देखिए, ये देखिए, ये इसके ऊपर सही लग गया है। और यहाँ पे देखिए, ये एक अच्छा आइडिया है। I think इसको हम अगर और भी चीज़ों पे लगा के देखें तो ये किन किन चीज़ों पे लग सकता है, ये कब तक लगा रहेगा, मैं आपको एक हफ्ते बाद या दस दिन बाद इस पे वीडियो बना के ज़रूर बताऊंगा। और साथ साथ मैं आपको इस पे भी वीडियो बना के बताऊंगा कि ये कितने दिन लगा रहता है। ये हम ऐसे ही इसको रखेंगे हफ्ता, दस दिन, पंद्रह दिन, जितने दिन भी मैं रख सका। उसके बाद मैं इन दोनों पे आपको वीडियो बना के ज़रूर दिखाऊंगा कि ये कितने दिन लगा रह लगा रहता है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो हमारा प्रेस था, इसको आमतौर में हम लोकल लैंग्वेज में प्रेस कहते हैं, प्रेस शीट या हार्डबोर्ड भी। ये हमारा 300 फ़ारेनहाइट पे फॉर 35 सेकंड्स के बाद भी ये बेंड नहीं हुआ और ना ही इसको कोई मसला हुआ है। ये बिल्कुल अपनी हालत में बरकरार है और इस तरफ से इसकी जो शाइन है वो भी बरकरार है। अब नेक्स्ट वीडियो में जो है मैं इसकी जो इस वाली साइड पे हमने लगाया था, अब मैं इस वाली साइड पे भी लगाने की कोशिश करूंगा। हो सकता है नेक्स्ट वीडियो जो आए वो इसी पे आए कि हम इसकी इस वाली साइड पे जो है वो लगाएं। लगाने के बाद हम देखें कि हमारी क्या इस वाली साइड पे भी लगता है। उसके बाद हम मार्केट जाएंगे, मार्केट से हम कुछ सैंपल्स लाएंगे, कुछ पीस लाएंगे इसके हार्डबोर्ड के डिफरेंट कलर्स के, और उन डिफरेंट कलर्स के ऊपर हम दो चार कलर्स को लेके उसको लगा के देखेंगे। अगर ये हमारा एक्सपेरिमेंट कामयाब होता है तो आप सोचिए कि ये एक नई जो इसमें एक आइडियोलॉजी है printing में, ये नई आइडियोलॉजी उठाएगा और ये आइडिया बड़ा अच्छा रहेगा हमारे मुख्तलिफ़ किस्म के फ्रेम्स डिज़ाइन करने के लिए, मुख्तलिफ़ किस्म की पिक्चर्स जो है बनाने के लिए। आप मेरी तस्वीर उठाएं, आप अपनी तस्वीर उठाएं, आप कोई भी तस्वीर उठाएं और उसके ऊपर लगाएं, और ये आप घर पे अपने लगाएं, ऑफिस में लगाएं, कहीं पे भी लगाएं। ये मैं ये नहीं कह रहा कि इस तरह लकड़ी का पीस उठा के लगा लें, इसकी बाकायदा फ्रेमिंग हो सकती है, ये फ्रेम की शक्ल में बन सकता है और इसके साइडों पर बड़ा अच्छा ज़बरदस्त किस्म का बॉर्डर लग सकता है। और उसके बाद अगर हम इस पर प्रिंट करें, ये एक यूनिक, एक डिफरेंट चीज़ होगी। सो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अगर आप करना चाहें लगा के देखिएगा इस एक्सपेरिमेंट को। मैं ऐसे एक्सपेरिमेंट करता रहूँगा आपके लिए, और हमारे जो यूट्यूब चैनल है इस पे एक्सपेरिमेंट के अलावा जो वीडियोज़ हैं वो तो आती ही रहेंगी, वो जो लर्निंग वीडियोज़ हैं वो भी आती रहेंगी। सो एक्सपेरिमेंट वीडियोस भी आती रहेंगी। और आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, Nishaman traders यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इस तरह की इंटरेस्टिंग और एंटरटेनिंग और प्लस जो लर्निंग वाली वीडियोस है वो मिलती रहें। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि आएंगी वीडियोस बहुत सारी और। So thanks for watching Nishaman Traders YouTube channel. See you next video. अल्लाह हाफिज़।